नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. महाशिवरात्रि 2022 फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को महाशिवरात्रि मनाया जाता है। यानी कि अमावस्या और पूर्णिमा दोनों ही पंचांगों के अनुसार महाशिवरात्रि एक ही दिन पड़ता है। इसलिए हम चूँकि 2022 में 1 मार्च को महाशिवरात्रि मनाया जाएगा। हालांकि हम विस्तार से इसका मुहूर्त के बारे में आपको डिस्क्रिप्शन में देंगे, आप जरूर देखिएगा कैसे करेंगे पूजा। देखिए, लोटे में जल या दूध भरकर ऊपर से बेलपत्र, आग, धतूरे के पुष्प, अक्षत जरूर डालें और ले आकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें। अगर आप घर के आसपास कहीं शिव जी का मंदिर नहीं है तो घर में ही आप चाहें तो मिट्टी का शिवलिंग बनाकर उसका पूजा कर सकते हैं। शिव पुराण का पाठ करें, महामृत्युंजय मंत्र का जप करें या नमः शिवाय का अनवरत जप करें तो उत्तम होता है। महाशिवरात्रि की रात्रि का जागरण का विधान है। शास्त्र कहता है कि शिवरात्रि का पूजन निशित काल में करना सर्वश्रेष्ठ रहता है। अब रात्रि आप चाहें तो चारों प्रहर में अपनी सुविधा अनुसार भी पूजा कर सकते हैं। महाशिवरात्रि वैसे तो मासिक शिवरात्रि के तौर पर भी मनाया जाता है, लेकिन जो फाल्गुन मास की शिवरात्रि है ये महाशिवरात्रि है। अब ऋतु परिवर्तन भी होता है। ज्योतिष कहता है कि चतुर्दशी तिथि को चंद्रमा अपनी कमजोर स्थिति में आ जाता है और चंद्रमा को शिवजी ने मस्तक पर धारण किया है, इसलिए शिवजी की पूजा से व्यक्ति का चंद्र मजबूत होता है। चंद्रमा जो मन का कारक है, दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं कि शिवजी की आराधना से इच्छा शक्ति मजबूत होती है, अंतःकरण के में अदम्य साहस और दृढ़ता भी बढ़ता जाता है। तो महाशिवरात्रि इस बार 1 मार्च को मनाया जाएगा और शुभ मुहूर्त क्या है आइए जानते हैं दो शब्दों में। देखिए, आप पारण करेंगे 2 मार्च को सुबह छः बजकर छियालीस मिनट के बाद। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।